Hello friends, Zaika India का यूट्यूब चैनल पर हम आपके लिए लेकर आए हैं gulgule ki Recipe. डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। एक बड़े से मिक्सिंग बोल में ऐड करेंगे 1 कप पिसी हुई चीनी। गुलगुले बनाने के लिए आप चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे 1.5 कप पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हम इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून सौंफ। अगर आपको सौंफ का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी को हमने पानी में अच्छे से घोल लिया और अब हम इसमें 2 कप गेहूं का आटा ऐड करेंगे। आटा हम एक साथ ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसे अच्छे से फेंट लिया और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। अब इसे लगातार 5 मिनट तक और फेंटेंगे। बैटर को जितना फेंटेंगे उतने ही अच्छे और स्पॉन्जी गुलगुले बनकर तैयार होंगे। तो हमने इसे लगातार चलाते हुए 5 मिनट तक अच्छे से फेंट लिया। इस तरह की हमें इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। तो अब हम इसमें से गुलगुले फ्राई कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म करने के बाद एक बार में पैन में जितने गुलगुले आते हैं उतने हम इसमें ऐड कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इनको फ्राई करेंगे। इसकी साइड्स को चेंज कर देंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। और बीच-बीच में हम झारा की मदद से इसे उलट-पुलट करते रहेंगे। मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक इनको तेल में फ्राई करेंगे और फिर तेल में से निकाल लेंगे। इस तरह आप मीडियम साइज़ के गुलगुले भी बना सकते हैं। और अब हम बाकी के बचे हुए बैटर में से बड़ी साइज़ के और फ्लैट गुलगुले बनाएंगे। बाकी के बचे हुए बैटर में से हम बड़ी साइज़ के गुलगुले बनाएंगे। तो किसी स्पून की मदद से हम तेल में एक जगह पर थोड़ा ज़्यादा बैटर ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको अच्छे से फ्राई करेंगे।
बीच बीच में झारा की मदद से इनको उलट पुलट करते रहेंगे ताकि ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए। देखिए गुलगुले को कौन सा शेप देना है वो आपकी पसंद पर डिपेंड करता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।